हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए Integral Calculus में एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिसका नाम है Multiple Integral. किसी किसी बुक में ये Multiple Integral के साथ साथ Double Integral और Triple Integral भी लिखा हुआ है। और इसी चैप्टर के अंदर आता है एक और टॉपिक, चेंज ऑफ integration. तो इसी लेक्चर में हम इसी मतलब चैप्टर के अंदर Multiple Integral, Double Integral और Triple Integral और चेंज ऑफ integration इसी चैप्टर के अंदर देंगे। लगभग पांच वीडियो कम से कम हम आपको देंगे, मतलब पूरा चैप्टर आपका फिनिश कर देंगे। तो सबसे पहले हमें समझना होगा कि Multiple Integral आखिर होता क्या है। आपने सिंगल इंटीग्रल तो पढ़ा है, ये जो साइन लगता है, अगर इसी इंटीग्रल के साथ एक और इंटीग्रल का साइन लगा दिया जाए तो वो Double Integral कहलाएगा, एक और लगा दिया जाए तो वो Triple Integral कहलाएगा। तो एक इंटीग्रल के साथ अगर दूसरे इंटीग्रल की मल्टीप्लाई हो रही है या तीसरे की भी मल्टीप्लाई हो रही है तो ऐसे Integral Multiple Integral कहलाते हैं। क्लियर? चलिए, तो सबसे पहले मैं सिंगल इंटीग्रल बताऊंगा, फिर Double Integral, फिर Triple Integral. लिमिट कांस्टेंट हो तो आप कैसे सॉल्व करेंगे और लिमिट वेरिएबल में दे रखी हो तो आप कैसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, आइए, ये है सिंगल integration और ये मैंने कह दिया एफ एक्स और डी एक्स, ये आपने पढ़ा है। लिमिट मैंने लगा दी यहां, सपोज करो जीरो टू ए। ऐसे ही ये integration ऐसे भी हो सकता है zero to a f y d y, ऐसे भी हो सकता है ये integral zero to a f z d z. कहने का मतलब ये सिंगल इंटीग्रल है, x के रेस्पेक्ट हो सकता है integration, y के रेस्पेक्ट, z के और किसी के भी हो सकता है। तो ये केवल इंटीग्रल है। अगर इसमें दूसरे इंटीग्रल की मल्टीप्लाई कर दी जाए तो ये Multiple Integral कहलाएगा। दूसरा इंटीग्रल अगर मैं यहां ले लूं, एक इंटीग्रल जीरो से ए और दूसरा इंटीग्रल जीरो टू बी, ये भी फंक्शन बदल जाएगा एक्स वाई और यहां हो जाएगा डी एक्स और डी वाई। इसे और भी लिख सकते हैं limit zero to a zero to b, मैंने ऐसे भी लिख दिया वाई जेड, तो ये हो गया डी वाई डी जेड। ऐसे और भी इंटीग्रल लिख जाएंगे। ये कहलाते हैं Double Integral या Multiple Integral. क्लियर? एक और लेते हैं triple integration, limit zero to a zero to b zero to c f x y z, यहां फंक्शन सही बनाएंगे एफ एक्स वाई जेड, यहां d x d y d z. अब बात रही जब लिमिट यहां कांस्टेंट हो तो आप पहले चाहे एक्स के रेस्पेक्ट कर दे, चाहे वाई के कर दे, चाहे जेड के, कोई फर्क नहीं पड़ता। यदि लिमिट वेरिएबल में हो तो फर्क पड़ता है। लेकिन मैं एक रूल्स बताता हूं आपको, उसी के अकॉर्डिंग आप integration करना। ये x की लिमिट होगी, ये y की लिमिट और ये z की लिमिट। कहने का मतलब ये x की लिमिट और ये वाली किसकी होगी, y की। ये x की लिमिट और ये y की लिमिट।
तो यहां समझ गया कि y बराबर जीरो टू बी, तो यहां x बराबर zero to a, x equal zero to a तो y equal zero to b, ये x equal zero to a, y equal zero to b, z equal zero to c। इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे मेरे बच्चों। तब आप integration पहले इसे खत्म करेंगे तो z के रेस्पेक्ट करेंगे, इसे खत्म करेंगे तो y के रेस्पेक्ट करेंगे, और लास्ट में इस इंटीग्रल को खत्म करेंगे तो आप x के रेस्पेक्ट करेंगे। यदि लिमिट वेरिएबल में होती तब आप क्या करते, जैसे मैंने यहां ले लिया लिमिट जीरो टू ए और जीरो टू वाई, और ये फंक्शन जो भी कुछ है f x y d y d x, यहां लिमिट y में है तो आप y के रेस्पेक्ट नहीं करेंगे, x के रेस्पेक्ट करेंगे। जिसमें लिमिट होती है मेरे बच्चों उसके रेस्पेक्ट नहीं करेंगे, अदर्स के करेंगे। अदर्स इसमें क्या रह गया, x रह गया। तो ये जो लिमिट कहलाएगी ये x equal, अब ये बची y equal, क्योंकि लिमिट किसमें है, y में। अगर यही सवाल में ऐसे लिख लेता limit zero to x zero to five d y d x ऐसे, तो यहां लिमिट x में है तो ये y की लिमिट होगी और ये वाली x की होगी। एक और देखिए आप integral limit zero to one, zero to one plus x, zero to one plus x plus y, और यहां मैंने कर दिया function f x y d z d y d x. तो अब आप देखेंगे इसकी लिमिट x और y में दोनों में है, इसका मतलब इसका integration z के रेस्पेक्ट होगा, तो ये लिमिट z की कहलाएगी। यहां x में है तो x के रेस्पेक्ट तो होने से रहा, इसकी y के अकॉर्डिंग होगी। अब बचा क्या, ये आपका x, last में आप इसका x के रेस्पेक्ट करेंगे। अब ये तो मैंने वर्किंग रूल बता दिया, लिमिट कैसे कैसे चेंज होती है वो हर बात बताऊंगा आपको। कांस्टेंट का integration हम किसी भी के रेस्पेक्ट कर सकते हैं वो बात बताऊंगा, वेरिएबल हो तब कैसे होते हैं वो हर पॉइंट क्लियर करके चलूंगा। चलिए एक क्वेश्चन लेते हैं। मैंने एक क्वेश्चन ले लिया मेरे बच्चों, लिमिट जीरो से वन और जीरो से लेकर टू एक्स प्लस वाई, यहां dx और dy, दोनों लिमिट कांस्टेंट है, लेकिन एक रूल बनाएंगे, उस रूल से आप करना, ठीक है। तो ये x की लिमिट कहलाएगी और ये y की। तो सबसे पहले आप अब y के रेस्पेक्ट करेंगे क्योंकि इस वाले को खत्म करेंगे। तो यहां जीरो टू वन, y के रेस्पेक्ट करेंगे तो x तो कांस्टेंट है और dy का हो गया y, इसका y के रेस्पेक्ट integration तो y square upon two, limit zero से लेकर टू, यहां dx रह गया। अब ये ध्यान रखो जिसकी रेस्पेक्ट integration करते हैं ना मेरे बच्चों, उसके बाद कोई और वेरिएबल हो वो कांस्टेंट माना जाता है, ठीक है। इसका मतलब इसका मैं y के रेस्पेक्ट कर रहा था तो x constant है, देखो ये रहा x। अब जैसे पांच का integration पांच एक्स और यहां y के रेस्पेक्ट कितना होगा x इंटू वाई, इसका y हो जाएगा, इसका y स्क्वायर अपॉन टू। अब लिमिट किसकी है, ये y की है, तो y पर ही लिमिट चढ़ाओगे, x पर नहीं। तो यहां जीरो से लेकर वन, यहां रखेंगे तो टू एक्स यहां रखेंगे टू टू जा फोर, फोर के आधे टू, जीरो रखते तो दोनों जीरो, यही बचेगा dx। अब ये x की लिमिट रहेगी, मैंने बताया था ये x की है, इसका integration two x square upon two plus के टू एक्स, लिमिट फिर रखेंगे जीरो से वन, ये कट गया, यहां रखेंगे वन, यहां रखेंगे टू, कितना आंसर आ गया थ्री। तो इस क्वेश्चन का थ्री आंसर आ गया। अगर आप पहले मैंने किसके रेस्पेक्ट किया था, y की, आप x के करेंगे और बाद में y के, फिर भी सेम आंसर आएगा। ये आप करके देखना। चलिए क्वेश्चन नंबर वन हो गया ये। अब क्वेश्चन नंबर टू लेते हैं। ये क्वेश्चन नंबर टू लिख दिया है, दिखाई ना दे रहा हो तो zero to a limit zero to b, और अब के मैंने ये इतना बढ़ा दिया है, और यहां लिखूंगा मैं पहले dx dy की जगह पर ऐसे dy dx, किताब में ऐसे लिखा हुआ है dx dy, लेकिन मैं dy यहां लिखूंगा और बाद में dx। पूछिए क्यों? क्योंकि ये जो integration है ये y के लिए है और ये x के लिए, तो पहले y के रेस्पेक्ट इंटीग्रल करेंगे, इसीलिए यहां dy लिखा है। तो क्या बचा यहां जीरो टू ए, y के रेस्पेक्ट करेंगे x square constant, dy का हो गया y, इसका y के रेस्पेक्ट करेंगे y cube upon three, limit zero to b, क्या बचा dx, यहां लिमिट जीरो टू ए, यहां b रखेंगे इस जगह पर तो एक्स स्क्वायर b, यहां रखेंगे तो b cube upon three, फिर जीरो रखते तो जीरो, फिर integration होगा x के रेस्पेक्ट। अब b तो यहां कांस्टेंट है, इसका हो गया x cube upon three, यहां b cube upon three constant तो dx का हो गया x। अब फिर लिमिट लगा दो जीरो टू ए, यहां a रखोगे तो b a cube by three, यहां a रखोगे तो b cube a upon three, इस पूरे में से a b upon three common अगर ले लिया जाए, यहां ए स्क्वायर बचेगा और यहां बी स्क्वायर। क्लियर हो रहे हैं छोटे छोटे क्वेश्चन? और हां, लेक्चर टू में टॉप मोस्ट टेन क्वेश्चन कौन से हैं वो भी बताऊंगा। आइए क्वेश्चन नंबर थ्री लेते हैं। यहां लिमिट वन से लेकर ए, वन से लेकर b, dx dy upon x y. अभी तक तीनों क्वेश्चन कांस्टेंट लिमिट के अकॉर्डिंग हुए हैं। चलिए, ये लिमिट y की है, ये x की है, ये ध्यान रखो कि जब डबल integration हो तो पहले y के रेस्पेक्ट करेंगे और बाद में x के करेंगे, बस। तो यहां वन से लेकर a, dy upon y का हो गया log y, limit one से लेकर b, क्या बचा dx upon x। One से लेकर a यहां रखोगे तो log b minus log one का मान क्या होता है zero, dx upon x। One से लेकर b constant बचा log b, इसका मान जीरो, dx upon x, यहां लिमिट a है। अब इसका फिर करेंगे तो log b तो बाहर आ जाएगा, इसका log x limit one से लेकर a, तो log b तो बाहर, log a minus log one, log one का जीरो, इसका आंसर आया log b into log a।
तो ये मैंने अभी तीन क्वेश्चन बताए, इसकी कोई ऐसी रूल्स नहीं है कि जो स्पेशल बताए जाते, ठीक है। आइए तो मैं इसे साफ करता हूं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब कुछ वेरिएबल लेके क्वेश्चन दिखाते हैं आपको, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए तो क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन फोर है लिमिट जीरो से लेकर टू, जीरो से लेकर अंडर रूट के अंदर two x minus x square x d x और डी वाई। अब के मैंने लिमिट वेरिएबल में ली है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसी कंडीशन में तुम्हें यह तो पता हो गया कि लिमिट x में है तो ये y के लिए होगा integration, किसके लिए होगा, y के। तो ये y के लिए है और ये वाला integration x के लिए रह गया। लेकिन कुछ चेंजिंग कर लो जो अच्छा लगे। जीरो से लेकर two x minus x square, यहां dy लिख लो और x dx बाहर, इसका integration करोगे तो y आएगा और लिमिट लगाओगे अंडर रूट के अंदर two x minus x square, क्या बचा x dx, x यहां लिख दीजिए और dx यहां लिख दीजिए, कोई परेशानी नहीं हुई होगी। dy का integration y और लिमिट लगा दी, dx ये रख दिया और इस वाले x को मैं पहले ले लिया, अच्छा लगेगा। देखिए कैसे, लिमिट जीरो से लेकर टू एक्स y की जगह पे रखोगे तो two x minus x square और dx। अब इसका integration करना है, इसका इस समय integration इम्पॉसिबल है, यदि इसे पोलर कोऑर्डिनेट में चेंज कर दिया जाए तो पॉसिबल हो जाएगा। लेकिन आपको यह ध्यान रखना है कि जब two x minus x square दे रखा हो तो x equal to sine square theta लेते हैं, ठीक है। मान लीजिए let x equal to sine square theta, तो dx equal four sine theta का कॉस थीटा और डी थीटा। अब यहां लिमिट x में है और चेंज होगा थीटा में, तो स्वाभाविक है लिमिट भी चेंज होंगी। जब फंक्शन x वाला थीटा में चेंज होगा तो लिमिट भी चेंज होगी। इस समय ये लिमिट x की है, हमें थीटा में चेंज करना है। देखिए नीचे की लिमिट x बराबर जीरो रखें, यहां यहां रफ बना रहा हूं, तो two sine square theta, two गया जीरो में, sine square theta equal zero, sine theta equal zero, sine theta equal, ये कितने की वैल्यू होती है साइन में, जीरो की, तो थीटा की वैल्यू जीरो आ गई। अगर यहां टू रख देते, यहां two equal to two sine square theta, two से टू कट गया, sine square theta equal one, sine theta equal one, under root ले लो, और sine theta equal sine pi by two, तो थीटा की वैल्यू कितनी आई, पाई बाई टू, साइन से साइन हट गया, अब ये वैल्यू आई पाई बाई टू। ऐसे वैल्यू लिमिट आप निकाल सकते हैं, ठीक है मेरे बच्चों। आइए अब यहां x की वैल्यू रखेंगे तो two sine square theta अंडर रूट के अंदर टू इंटू एक्स की वैल्यू रखेंगे तो two sine square theta minus इसका स्क्वायर करेंगे तो यहां फोर और यहां साइन फोर थीटा और यहां बचा ये इंटू में है four sine theta cos theta और डी थीटा। अब इसमें से क्या क्या कॉमन है एक बार यहां देख लीजिए, जीरो से pi by two, two sine square theta, इसमें से चार है तो दो कॉमन, साइन स्क्वायर थीटा है तो साइन थीटा कॉमन, यहां बचा वन इसकी जगह पर, यहां साइन स्क्वायर थीटा बचा तो one minus sine square theta cos square theta, under root लग रहा है तो कॉस थीटा। अभी हमारे पास ये बचा four sine theta cos theta, इनमें पावर प्लस कर दो, ऐसे लिख सकते हैं, और डी थीटा। अब चार दूनी आठ दूनी सोलह, फोर टू जा एट टू जा सिक्सटीन, यही मिटा देते हैं तो ये हो गया सिक्सटीन, लिमिट जीरो से पाई बाई टू, और क्या बचा यहां साइन की पावर दो और दो चार, साइन की पावर फोर थीटा कॉस की power two theta d theta. अब ये क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको बीटा एंड गामा फंक्शन याद होना चाहिए। तो ये गामा फंक्शन का फॉर्मूला लिख रहा हूं, तब बताऊंगा, हर पॉइंट क्लियर करूंगा मेरे बच्चों। एक फॉर्मूला होता है गामा में लिमिट जीरो से पाई बाई टू, साइन की पावर एम थीटा और कॉस की power n theta d theta. क्या होता है gamma m plus one by two, gamma n plus one by two upon two gamma m plus n plus two upon two gamma के अंदर। अब तुम्हें यही नहीं पता कि गामा फाइव की वैल्यू क्या होती है, तो ये देखिए जैसे गामा फाइव या गामा सेवन, ये तो गामा का साइन है, ये सेवन है तो इसका मतलब ये फैक्टोरियल सिक्स। अगर मैं कहूं गामा फाइव तो आप कह दोगे फैक्टोरियल फोर, एक कम बार। और ये तो आप खोलना जानते ही होंगे, ट्वेल्थ में पढ़ाते हैं, four into three into two into one, इसे खोलेंगे फोर थ्री टू वन, चार तिया बारह दूनी चौबीस, ऐसे ही इसे खोलेंगे six five four three two one, खोल लेना। अगर यही रेशनल नंबर में होता गामा फाइव बाई टू तो ये फैक्टोरियल थ्री बाई टू, और इसे कैसे खोलते हैं three by two one by two under root five. अब यहां वैल्यू रखिए, उसी के हिसाब से हम चलेंगे। एम की वैल्यू कितनी है यहां पर फोर कंपेयर करने पर, और एन की वैल्यू कितनी है टू। यहां रखिए आप चार और एक पांच, गामा फाइव बाई टू, यहां टू और one three by two upon two gamma चार और दो, यहां रख दो चार और दो छह और दो आठ के आधे चार, लेकिन यहां सिक्सटीन है, इसे मत भूल जाना। अब ये इस क्वेश्चन का आंसर हुआ। अभी तो तुम्हें खोलना है, चलिए सिक्सटीन इसे खोलेंगे three by two one by two के बाद अंडर रूट पाई, एक कम से शुरू करते हैं जैसे यहां किया था। अब ये थ्री बाई टू है तो ये वन बाई टू से शुरू होगा, one by two under root pi. यहां देखिए टू, ये एक कम से शुरू होगा, three into two into one. Gamma four है तो फैक्टोरियल थ्री तो हुआ मेरे बच्चे।
अब ये थ्री से तो थ्री कट गया, टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन से sixteen, under root pi under root pi pi upon two. इस क्वेश्चन का आंसर ये हुआ। मजा आया हो तो लाइक कर दीजिए, आप बाद में भूल जाते हैं। और हाँ, अगर आप चाहते हैं कि फुल कोर्स मिले हमें Integral calculus और डिफरेंशियल कैलकुलस दोनों का, तो प्लीज आप फुल कोर्स बीएससी एमएससी वाला लेवल जरूर ले लें। कहने का मतलब मेंबरशिप ज्वाइन कर लें, क्योंकि कुछ वीडियो मेंबरशिप पर लगी हुई हैं, वो उन्हीं को ओपन होती हैं जिन्होंने चैनल की मेंबरशिप ले रखी है। और मेंबरशिप लेनी है आपको फुल कोर्स बीएससी एमएससी वाला लेवल, क्लियर? उसी से सारी वीडियो ओपन होती हैं। आप चैनल पर के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, ज्वाइन लिखा होगा, उस पर क्लिक करेंगे, लेवल आ जाएंगे। तो फुल कोर्स बीएससी एमएससी वाला लेवल लेना, जिससे सारी वीडियो ओपन हो जाती है। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, लिमिट वन से लेकर टू, जीरो से लेकर थ्री वाई, और यहां लिख रहा है वाई डी एक्स और डी वाई। अब हमने देखा लिमिट यहां वाई में है तो एक्स के रेस्पेक्ट इंटीग्रल होगा, अब तो समझ गए होंगे। तो लिमिट वन से लेकर टू, तो इसका इंटीग्रल क्या हुआ यहां एक्स, लिमिट जीरो से थ्री वाई, क्या रह गया यहां वाई और डी वाई। वन से लेकर टू यहां रखेंगे तो थ्री वाई, लोअर लिमिट रखेंगे तो zero into y d y. One से लेकर two three y square d y. अब इसका integration तो आप कर सकते हैं, three y cube upon three, three से तो थ्री कट गया, लिमिट वन से लेकर टू, यहां टू रखेंगे तो टू का क्यू, माइनस वन रखेंगे वन का क्यू, ये हो गया eight minus one equal to seven. तो ये दोनों क्वेश्चन कैसे लगे प्लीज एक प्यारा सा कमेंट जरूर किया करो, मैं हर कमेंट का जवाब देता हूं मेरे बच्चों। अगर आपने एक फ्रेंड को शेयर कर दी मेरी वीडियो तो समझूंगा आपने मुझे दक्षिणा दी है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए तो क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, यहां कांस्टेंट लिमिट है लेकिन ये y के लिए करना आप और ये x के, एक ही रूल अपनाना, ठीक है। तो लिमिट जीरो से लेकर थ्री, वन से लेकर टू, वन में मल्टीप्लाई करोगे एक्स वाई, इसमें करोगे तो एक्स स्क्वायर वाई, इसमें मल्टीप्लाई करोगे एक्स वाई स्क्वायर। अब यहां पहले लिख दो dy और फिर लिख दो dx, clear, क्योंकि मुझे y के रेस्पेक्ट करना है पहले। तो लिमिट जीरो से लेकर थ्री, y के रेस्पेक्ट, x तो कांस्टेंट है, y का हुआ y स्क्वायर अपॉन टू, यहां x स्क्वायर कांस्टेंट, y का हुआ y स्क्वायर अपॉन टू, यहां x कांस्टेंट, इसका हुआ y cube upon three, limit हो गई वन से लेकर टू, बचा यहां dx। क्लियर हो गया। आइए अब लिमिट रखिए जीरो से थ्री, यहां x अपॉन टू, यहां दो रखेंगे तो दो दूनी चार into four plus x square, यहां दो दूनी चार के आधे दो into two plus x into दो की पावर तीन का मतलब एट अपॉन थ्री।
माइनस, अब आप यहां वन रखेंगे तो एक्स अपॉन टू, यहां वन रखेंगे तो plus x square upon two, यहां वन रखेंगे प्लस एक्स अपॉन थ्री। यहां ये डी एक्स लिखा है, दिखाई न दे रहा हो। पहले अपर लिमिट लगाइए ये वैल्यू, फिर लोअर लिमिट। क्लियर? चलिए लिमिट जीरो से लेकर थ्री, इससे ये कट गया टू एक्स बार, ये प्लस के टू एक्स स्क्वायर हो गया, ये eight upon three x minus के x upon two minus x square upon two minus के फिर ये एक्स अपॉन टू और बाहर डी एक्स। यहां तक कोई परेशानी? चलिए लिमिट जीरो से लेकर थ्री, सॉल्व करिए इसे टू एक्स और ये एक्स और ये और ये, इसको एक जगह सॉल्व कर लेते हैं। यहां ये तो सॉल्व हो गया, इसमें से इसे माइनस करोगे तो three upon two x square, इसको यहां सॉल्व कर लेते हैं, two x plus eight x upon three minus के एक्स अपॉन टू और माइनस के एक्स अपॉन थ्री, इसको, इसको और इसे और इसे एक जगह लिख लिया। एलसीएम सिक्स दिखाई दे रहा है, यहां सिक्स करेंगे तो बारह हो गया, यहां टू की मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटीन एक्स, यहां थ्री की करेंगे थ्री एक्स, यहां टू की करेंगे टू एक्स। ये कितने हो गए पांच, और यहां पांच सात बचे, और सोलह और सात कितने हो गए तेईस, एक्स अपॉन सिक्स, तो ये twenty three upon six x. अब इसका आप इंटीग्रल कर दीजिए, three upon two x cube upon three plus twenty three upon six x square upon two, limit zero से थ्री, यहां तीन से तीन कट गया, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस बटे दो, देखो इस तीन से तीन कट गया, यहां तीन रखोगे लिमिट तो सत्ताईस बटे दो प्लस यहां तेईस बटे दो तो है ही है, और ये तीन तिया नौ, नौ बटे छह, तीन ते काट दो ऊपर तीन बार और नीचे दो बार, यहां चार है एलसीएम, चार करेंगे तो चौवन हो जाएगा ऊपर, सत्ताईस दूनी चौवन, तेईस दूनी छियालीस, तेईस तिया उनहत्तर बटे चार, नौ और चार तेरह का तीन, सात और पांच बारह है अपॉन चार। यही आंसर है, इसकी आप भाग कर लेना, नहीं यही आंसर होगा हर राइटर की बुक में। तो क्लियर, थोड़ा मल्टीप्लाई था, वैसे कोई बात नहीं थी। अब आपको बता रहा हूं ट्रिक वाला क्वेश्चन, देखिए इसे मिटाते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, लिमिट जीरो से लेकर टू, अंडर रूट के अंदर four plus x square dx और dy upon four plus x square plus y square. अगर इसे ऐसे करो तो इंपॉसिबल है, काफी बड़ा हो जाएगा, लेकिन मैं ट्रिक बताऊंगा आपको। यहां ये जो फोर प्लस एक्स स्क्वायर है, देखो एक तो ये वाई के रेस्पेक्ट होगा, लिमिट किसमें है एक्स में, तो वाई के रेस्पेक्ट होगा। तो मान लीजिए let four plus x square equal to a square constant, तो जीरो से टू यहां रखेंगे तो जीरो टू ए हो जाएगा, और यहां डी वाई अपॉन इसकी जगह पर a square plus y square, d x की बाद में जरूरत पड़ेगी।
Integration पता है, नहीं पता तो मैं बता रहा हूं। लिमिट जीरो से टू इसका हो गया one upon a tan inverse y upon a, limit zero to a और इसका dx। लिमिट जीरो से टू, यहां one upon a tan inverse a upon a, a upon a रखोगे तो वन, बाहर dx। टेन इनवर्स वन की वैल्यू होती है पाई बाई फोर, तो पाई बाई फोर आपने बाहर ले लिया, लिमिट जीरो से टू वन अपॉन ए और dx, तो pi by four limit zero से टू, ए की वैल्यू यहां से निकालेंगे आप तो ये आएगा अंडर रूट के अंदर four plus x square, one upon two का स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर लगा दीजिए। अब इसका फॉर्मूला आपको मालूम होना चाहिए, तो pi by four log x plus under root के अंदर ज्यों की त्यों लिख दो इसे, लिमिट जीरो से two, pi by four log यहां टू, टू रखेंगे तो एट, एट को लिख सकते हैं two under root two minus log, अब नीचे की रखेंगे तो माइनस लॉग जीरो जीरो, ये कितना हो गया अंडर रूट के अंदर फोर, तो टू, और माइनस में लॉग बटे में चला जाता है, पता है रेशनल नंबर बन जाता है, तो pi by four log two common one plus under root two upon ये टू में गया, इस टू से टू कट गया, इसका आंसर आया pi by four log one plus under root two. तो ये मैंने सेवन क्वेश्चन आपको दिए। अब टॉप टेन क्वेश्चन वो कौन से हैं, थोड़े टफ हैं, लॉन्ग क्वेश्चन हैं जो लेक्चर टू में देने वाले हैं, उनकी झलक और देखते जाइए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो लेक्चर टू में कौन कौन से क्वेश्चन है वो और देख लीजिए। Evaluate double integration x square plus y square dx dy over the region in the positive quadrant for which x plus y is less than and equal one. इसके द्वारा पहले लिमिट निकालनी होगी तब सॉल्व होगा। दूसरा कह रहा है एवोल्यूट, ये लिमिट दे रखी है, सॉल्व करना है। तीसरा क्वेश्चन ये दे रखा है dx dy over the area bounded by the ellipse. अब इस इलिप्स की वजह से आपको लिमिट निकालनी होगी। Hence find the mass of an ellipse plate whose density per unit area given by this, ये प्रूफ करना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर ये दे रखा है जीरो से pi by two, pi by two से पाई। नेक्स्ट क्वेश्चन लिमिट दे रखी है जीरो से लेकर वन, जीरो से अंडर रूट के अंदर one plus x square d x d y upon this. Question six में ये दे रखा है, क्वेश्चन सेवन ये दे रखा है, सभी टॉप मोस्ट क्वेश्चन है, हर साल एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन है ये। Question number eight, find the double integration the area lying between the parabola y equal four x minus x square and the line y equal to x. Question number nine है एवोल्यूट द डबल इंटीग्रेशन, ये दे रखा है x square y d x d y limit a square minus x square zero to a. Mention the region, ये समझना है आपको, of integration involved involved in this double integral. एक क्वेश्चन और था जो यहां नहीं आया, वो आप वीडियो में देख लेंगे। तो उम्मीद करता हूं आज का लेक्चर जरूर पसंद आएगा और अपने फ्रेंडों के साथ आप जरूर शेयर करेंगे। स्क्रीनशॉट ले लीजिए।